हेलो एवरीवन, एक बार फिर से मैं आपके साथ दो ब्रेकआउट स्टॉक डिस्कस करूँगा। एक FNO का स्टॉक है और एक कैश का स्टॉक है। दोनों एमलेटर से स्टार्ट होते हैं। जो FNO का स्टॉक है वो अपने सेक्टर का दिग्गज स्टॉक है और जो कैश का स्टॉक है उसका प्राइस बिलो हंड्रेड है और वो स्टॉक वैसे ऑलरेडी मेरे पोर्टफोलियो में ऐड है काफी टाइम से। और मैं आपको कैश का स्टॉक चार्ट के साथ साथ आपको उसका थोड़ा सा बेसिक फंडामेंटल भी बताऊँगा, उसका लॉजिक बताऊँगा कि क्यों आपको वो स्टॉक बाय करना चाहिए। तो कल वैसे nifty और bank nifty की वीकली एक्सपायरी है, तो वीकली एक्सपायरी में आप थोड़ा ट्रेड ध्यान से कीजिए। और आपको एक मूल मंत्र भी बताता हूँ कि वीकली एक्सपायरी में बड़ा प्रॉफिट कैसे बनता है कम रिस्क के साथ। अगर आप सेकंड हाफ में ट्रेड करते हो, अगर बारह एक बजे के बाद अगर ट्रेड लेते हो तभी बड़ा पैसा बनता है, क्योंकि सुबह मॉर्निंग क्या होता है कि price up down up down होता है, तब तक प्रीमियम ईटिंग काफी रहती है। तो अगर आप सेकंड हाफ में ट्रेड लेते हो कोई, तब आपका वहाँ पे क्या होता है कि प्रीमियम बिल्कुल कम हो जाते हैं, तो उस टाइम आपको ट्रेड लेना चाहिए। तो पहले अगर देखिए यहाँ पे bank nifty का चार्ट देखिए, तो bank nifty का देखिए यहाँ पर inverse cup and handle pattern ये बन रहा है। तो अगर कल को ये प्राइस इस चैनल को ब्रेक करके प्राइस नीचे जाता है तो फर्स्ट टारगेट ये रहेगा इस ट्रेंड लाइन का, जो कि है तैंतालीस हजार के पास। तो जैसे कल भी आपको डिस्कस किया था कि मार्केट अभी इस रेंज में है, तो अभी आज फिर देखिए वो रेंज के अंदर ही है। आज थोड़ा सा वोलेटाइल था, खुलते ही सार फिर बड़ा फास्ट नीचे आ गया, फिर धीरे धीरे ऊपर चलता गया। ये फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम है। तो कल के दिन अगर कोई बड़ा गैप अप ओपन हो जाता है इन केस इस लेवल के पास, तो इमीडिएटली बाई नहीं करना, वहां पे आपको सेल ऑन राइज करके चलना है। और अगर गैप डाउन खुलता है अगर इन केस ये इन इस लेवल के आसपास बयालीस पाँच सौ के पास, तो वहां पे आपको कोई बाइंग सेटअप देखकर बाइंग करनी है। अगर फ्लैट ओपन होता है तो आपने इस पैटर्न को के अकॉर्डिंग ट्रेड करना है। अगर बिलो इसके नीचे जाता है तो सेल राइज, और इसके ऊपर कंटिन्यू जाता है तो आप स्मॉल स्टॉप लॉस लेके बाइंग कर सकते हो। अब बात करते हैं nifty का चार्ट का। तो nifty का चार्ट भी देखिए अभी रेंज में, जैसे आपके साथ डिस्कस किया था, ये एक सप्लाई लेवल है, सेलिंग जोन है, ये करीब करीब अठारह तीन सौ बीस से लेकर अठारह तीन सौ पचास तक। तो ये अगर इसके ऊपर ये ब्रेकआउट देता है, कंटिन्यू इसके ऊपर सस्टेन रहता है, तब आपको बाय करके चलना है और टारगेट आपके रहेंगे अठारह हजार चार सौ चालीस तक के। अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके प्राइस नीचे जाता है कंटिन्यू, तो फर्स्ट टारगेट वही रहेगा अठारह दो सौ का, जैसे आपको हमने कल भी डिस्कस किया था। अठारह दो सौ के नीचे करीब करीब अठारह एक सौ नब्बे के नीचे अगर कंटिन्यू ये कंटिन्यू ट्रेड करता नीचे, तो फिर आपका नीचे सौ पॉइंट की रेंज खुल सकती है। तो इसी के अकॉर्डिंग आप कल ट्रेड कीजिए। अब बात करते हैं हमारा आज का फर्स्ट स्टॉक। फर्स्ट स्टॉक है मारुति ऑटो सेक्टर का, अपने दिग्गज स्टॉक है। यहाँ पे आप देखिए, सबसे पहले वीकली चार्ट देखिए। तो वीकली चार्ट में आप यहाँ पे देखिए कि प्राइस देखिए नीचे करेक्शन दिया, और ये इसमें भी आप यहाँ पे, अब आपने कल भी मैंने एक ऐसा स्टॉक डिस्कस किया था, I hope आपने गेस कर लिया होगा, ये डब्ल्यू पैटर्न है। मैं यहाँ पे आपको दिखा भी देता हूँ, इसको आप इस तरह से देख सकते हो। ये देखिए।
ये डब्ल्यू पैटर्न का यहाँ पे करीब करीब ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो अगर ये कंटिन्यू 9000 के ऊपर सस्टेन रहता है तब इसको जो ये यहाँ पे हाई था तो ये प्राइस का टारगेट रहेगा आपका इन शॉर्ट टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक ओके है, बढ़िया है। लॉन्ग टर्म के लिए भी आप इसको डिप में बाई करते रहिए, होल्ड करते रहिए, लेते रहिए। और ये देखिए इसका जो लाइफ टाइम हाई बना था 2018 का, ये इस लेवल तक भी जाने की ट्राई कर सकता है 10,000 तक। और अगर आप जैसे FNO में ट्रेड लेते हैं कोई फ्यूचर में या फिर ऑप्शन में, तो वहां पे इंट्राडे का सेटअप देखकर ही ट्रेड लीजिए, अदरवाइज फिर आप ट्रेड मत लीजिए अगर आपको setup, risk reward, stop loss का नहीं पता है। अब बात कर लेते हैं दूसरा स्टॉक है जो कैश का स्टॉक है। कैश का स्टॉक है तो देखिए वो भी एमुलेटर से मैन इंफ्रा। और ये मैन इंफ्रा देखिए अगर आपको ध्यान होगा तो मैंने आपको फ्री Telegram Channel पर एक बार दिया था, शॉर्ट टर्म के लिए दिया था। ये देखिए जनवरी सतारह में चौहत्तर छिहत्तर के प्राइस पर टारगेट 84 और स्टॉप लॉस ये दिया था स्मॉल सा। तो जो टारगेट थे वो देखिए साथ के साथ अचीव हो गए थे। अगर आप वीकली चार्ट देखोगे तो ये जनवरी के मंथ में यहाँ पे दिया था और ये टारगेट अचीव हो गए थे कुछ ही डेज में। उसके बाद प्राइस फिर देखिए फिर नीचे आया, अब ऊपर। और इसमें अगर आप डेली का चार्ट देखोगे तो इसमें कंपनी ने डिविडेंड भी अनाउंस किया है। डिविडेंड एक्स डेट है फ्राइडे 19 मई का और अमाउंट है 0.36। इसको आप डिटेल में जाकर चेक कर सकते हो। दूसरा पहले मैं चार्ट पे डिस्कस करने वाले इसका फंडामेंटल देखते हैं। तो यहाँ पे आप फंडामेंटल देखिए कि यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग काफी अच्छी है 67.12। यहाँ पर भी प्रमोटर थोड़ा थोड़ा धीरे इंक्रीज करते रहते हैं और एफ आई का भी 0.44 है और डी आई भी काफी टाइम से होल्ड किए हुए है 1.62। यहाँ पर पब्लिक थोड़ा सा थोड़ा सा स्टेक कम किया है, वो थोड़ा सा जो कम किया है वो एफ आई और वहाँ पे प्रमोटर ने बाई कर लिया है। और दूसरा खास बात आप देखोगे कि कंपनी का जो डेप्ट था 500 करोड़ का प्लस, वो मार्च 2023 में करोड़ ओनली 200 करोड़ रह गया। तो डेप्ट भी कंपनी ने काफी कम कर दिया है और प्रॉफिट भी कंपनी के ऑलमोस्ट लास्ट ईयर के सेम देखने को मिल रहे हैं। और मार्केट कैप भी काफी अच्छा है, 3000 प्लस मार्केट कैप है। तो इसमें अगर बात करें कि टारगेट क्या रहेगा तो यहाँ पे आप देखिए कि डेली के चार्ट पर आज इसमें काफी वॉल्यूम देखने को मिले हैं। तो वॉल्यूम ये I think ये क्योंकि पहले इसमें रिजल्ट आए हैं और डिविडेंड भी अनाउंस हुआ है तो उसी के चलते हमें यहाँ पर वॉल्यूम भी देखने को मिले हैं। अब वीकली चार्ट पे आप देखोगे इस स्टॉक को आप थोड़ा सा नीचे डिप में लोगे उतना ज्यादा बेटर रहेगा, टू पार्ट में लोगे तो बेटर रहेगा। और जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो ये 100 का है और फिर जो हाई बना था वो 130 का ये। बट इस टारगेट को आने के लिए आपको थोड़ा लॉन्ग टाइम के लिए स्टॉक होल्ड करना पड़ेगा। एटलीस्ट आपका थोड़ा सा टाइम पीरियड ज़्यादा हो, 3 प्लस मंथ हो, तभी आप स्टॉक को लीजिए, क्योंकि स्टॉक कई बार अभी आप देख रहे हो कि काफ़ी टाइम से स्लो रेंज में है। तो अगर आपका पोजिशनल व्यू है तभी लीजिए, या फिर शॉर्ट टर्म में लेना है तो शॉर्ट टर्म में जितना आप थोड़ा डिप मिलेंगे अगर आपको मिल जाता है ये नीचे 10 पॉइंट तो वेल एंड गुड।
तो आई होप गाइस आपको दोनों स्टॉक्स से काफ़ी कुछ लर्निंग मिली होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आई होप कि चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा और मेरे फ्री Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।